लोकसभा चुनाव 2024 में मिली हार का हिसाब बीजेपी ने उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में करने का प्लान बना लिया है। लोकसभा चुनाव में विधायक से सांसद बनने के चलते खाली हुई सीटों पर जीत दर्ज करने के लिए cm yogi आदित्यनाथ ने खुद मोर्चा संभाल लिया है। cm yogi आदित्यनाथ ने 10 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव के लिए अपने 30 मंत्रियों की स्पेशल टीम बनाई है। यूपी सरकार के मंत्रियों को एक एक विधानसभा सीट का जिम्मा सौंपा गया है, जो इसी हफ्ते से मोर्चा संभाल लेंगे। ऐसी ही जिम्मेदारी नहीं सौंपी गई, बल्कि विधानसभा सीट के जातीय समीकरण के लिहाज से मंत्रियों को लगाया गया है, ताकि उपचुनाव में जीत का सियासी बैलेंस बन सके। सपा प्रमुख अध्यक्ष akhilesh yadav समेत यूपी के 9 विधायकों के लोकसभा सांसद चुने जाने की वजह से जो विधानसभा सीटें खाली हुई हैं, उनमें मैनपुरी की करहल, अयोध्या की मलकीपुर, अंबेडकर नगर की कटहरी, मुरादाबाद की कुंदरकी, अलीगढ़ की खैर, मिर्जापुर की मंझवा, मुजफ्फरनगर की मीरापुर, गाजियाबाद और फुलपुर सीट है। इन 10 विधानसभा सीटों में से 5 सीट पर सपा का कब्जा रहा है, तो 3 सीट बीजेपी के पास थी। इसके अलावा एक सीट पर निषाद पार्टी के विधायक तो एक सीट आरएलडी के विधायक थे। ऐसे में बीजेपी से लेकर सपा तक की साख दांव पर लगी हुई है। लोकसभा चुनाव में जिस तरह से नतीजे आए हैं, उनसे बीजेपी की टेंशन बढ़ी हुई है। यूपी की 80 लोकसभा सीटों में से 33 सीटें ही बीजेपी जीती थी, तो उनके सहयोगियों को 3 सीट मिली है। इस तरह एनडीए को 36 सीटें मिली हैं। वहीं सपा ने 37 सीटें जीती तो कांग्रेस को 6 सीटें मिली हैं। इसके अलावा एक सीट पर आजाद समाज पार्टी के चंद्रशेखर जीतने में सफल रहे हैं। इंडिया गठबंधन ने यूपी में 43 सीटें जीतकर बीजेपी को पूर्ण बहुमत से दूर कर दिया है। ऐसे में up bjp उपचुनाव के जरिए अपने खोए हुए सियासी आधार को पाने और इंडिया गठबंधन के पक्ष में बने माहौल की हवा निकालने की रणनीति बना रहे हैं। मैनपुरी की करहल सीट से विधायक रहे akhilesh yadav अब कन्नौज से सांसद बन गए हैं, जिसके चलते यहां उपचुनाव होने वाले हैं। बीजेपी ने करहल सीट पर जीत की जिम्मेदारी करहल सीट को लेकर बीजेपी ने मंत्री जयवीर सिंह, योगेंद्र उपाध्याय और अजील पाल सिंह को प्रभारी बनाया है। जयवीर सिंह मैनपुरी से ही विधायक हैं और ठाकुर समुदाय में आते हैं। करहल के सियासी समीकरण देखें तो यादव के बाद ठाकुर, शाक्य और पाल तीनों समुदाय के चालीस-चालीस हजार वोट हैं। बीजेपी इस सीट पर 2022 में केंद्रीय मंत्री एसपी बघेल को चुनाव लड़ाया था। माना जा रहा है कि इस बार भी बीजेपी किसी ओबीसी पर दाव लगा सकती है। ऐसे में ठाकुर समुदाय से आने वाले जयवीर सिंह को जिम्मेदारी देकर ओबीसी ठाकुर वोटों का बैलेंस बनाने का दाव चला जा सकता है। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश दुनिया की तमाम और यूपी उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए news state चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
News State अब व्हाट्सएप पर खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज स्टेट के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।